हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल PLUS Study IQ पर। दोस्तों आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट हमारा टॉपिक है वर्तमान में कौन क्या है, और इस इंपॉर्टेंट टॉपिक से दोस्तों हर एग्जाम में, कोई सा भी एग्जाम है, हर एग्जाम में इससे क्वेश्चन यहाँ पे बनते हैं। पूरी डिटेल हम समझेंगे हर क्वेश्चन की। तो चलो स्टार्ट कर देते हैं दोस्तों। जो पहला हमारा क्वेश्चन है, भारत के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? तो जो भारत की वर्तमान राष्ट्रपति कौन है दोस्तों? द्रौपदी मुर्मू भारत की वर्तमान राष्ट्रपति हैं। द्रौपदी मुर्मू ने दोस्तों जो विपक्ष के प्रत्याशी यशवंत सिन्हा को हराया है और हराकर ये दोस्तों यहाँ पे भारत के वर्तमान राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त हो गई हैं। और भारत के चौदहवें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के पश्चात दोस्तों जो 25 जुलाई 2022 को भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति के रूप में मुर्मू ने शपथ ग्रहण की है। अनुच्छेद दोस्तों बावन राष्ट्रपति पद का प्रावधान किया गया है, यानी अनुच्छेद जो बावन है इसमें राष्ट्रपति पद का यहाँ पे प्रावधान किया गया है। इंपॉर्टेंट ये फैक्ट है दोस्तों, इसको नोट डाउन करते चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे दोस्तों क्वेश्चन बनते ही हैं। सेकंड क्वेश्चन हमारा है, भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति कौन हैं? तो जो वर्तमान उपराष्ट्रपति दोस्तों जगदीप धनखड़ हैं। जगदीप धनखड़ ने विपक्ष के उम्मीदवार मार्गरेट अल्वा को हराया है और जगदीप धनखड़ ने देश के चौदहवें उपराष्ट्रपति के तौर पे दोस्तों कार्यभार यहाँ पे संभाल लिया है। उन्हें राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन में शपथ दिलाई और भारत के संविधान अनुच्छेद तिरसठ यह उपबंध करता है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। तो अनुच्छेद आप याद रखिए तिरसठ के उपबंध में यहाँ पे ये बताता है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा दोस्तों। नेक्स्ट हम क्वेश्चन देख लेते हैं, इसी तरह पूरी डिटेल से हम समझते चलेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों फैक्ट हैं जो नोट डाउन करते चलिए। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, भारत के नए एवं पचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो भारत के नए एवं पचासवें मुख्य न्यायाधीश दोस्तों धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ बने हैं और धनंजय यशवंत चंद्रचूड़ भारत के पचासवें न्यायाधीश के रूप में यहाँ पे या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने हैं। इन्होंने उदित उमेश ललित का स्थान लिया है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति यहाँ पे करता है। इसके अनुच्छेद यहाँ पे 124 क्लोज टू में दो के अनुसार यहाँ पे ये बताया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है दोस्तों कि जो भारत का राष्ट्रपति दोस्तों चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की नियुक्ति करता है और अनुच्छेद 124 क्लोज दो के ये तहत ये करता है। ये डिटेल आप नोट डाउन करते चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, हाल ही में भारत के प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड यानी सेबी की अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो दोस्तों जो हाल ही में जो सेबी की अध्यक्ष माधवी पुरी बुच को यहाँ पे बनाया गया है। माधवी पुरी बुच भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी यानी security exchange board of India की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये पूछा जा सकता है। और जो सेबी की स्थापना दोस्तों 12 अप्रैल 1988 में हुई थी और सेबी एक्ट जो लागू हुआ था वो उन्नीस सौ बानवे के तहत यहाँ पे वैधानिक मान्यता इसको मिली थी। इसके तहत 30 जनवरी उन्नीस सौ बावन को इसको वैधानिक मान्यता प्राप्त हुई और सेबी का जो मुख्यालय है दोस्तों वो मुंबई में स्थित है। माधवी पुरी बुच दोस्तों ये सेबी की प्रथम यहाँ पे महिला अध्यक्ष बनी है, तो ये आप नोट डाउन करिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट अगर हम बात करें दोस्तों, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? तो भारत के जो नए मुख्य चुनाव आयुक्त दोस्तों राजीव कुमार को यहाँ पे बनाया गया है। राजीव कुमार भारत के 25वें मुख्य चुनाव आयुक्त बने हैं। उन्होंने सुशील चंद्रा का स्थान लिया है। दोस्तों चुनाव आयुक्त की दोस्तों यहाँ पे जो स्थापना 25 जनवरी 1950 को यहाँ पे की गई थी और मुख्य इसका जो कार्य होता है राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यसभा, लोकसभा तथा राज्यों का जो विधानसभाओं का चुनाव करवाना इसका मुख्य कार्य होता है। तो भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं दोस्तों? राजीव कुमार। ये आपको डिटेल यहाँ पे दी गई है। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, हाल ही में नीति आयोग के नए सीईओ किसे बनाया गया है? तो नीति आयोग के नए सीईओ किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया दोस्तों परमेश्वरम अय्यर को। परमेश्वरम अय्यर को दोस्तों हाल ही में नीति यानी national institute of transforming India आयोग के यहाँ पे नए सीईओ परमेश्वर अय्यर बने हैं। राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान की स्थापना यानी जो दोस्तों नीति आयोग की स्थापना कब की गई थी? 1 जनवरी 2015 में की गई थी और इसका जो मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। इसके जो अध्यक्ष हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उपाध्यक्ष दोस्तों सुमन के बेरी हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट जो क्वेश्चन हमारा है, हाल ही में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो भारत के जो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? एस सोमनाथ। एस सोमनाथ दोस्तों भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान यानी Indian space research organisation ISRO के नए अध्यक्ष बने हैं। इन्होंने के सिवान का स्थान लिया है दोस्तों और 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो की स्थापना की गई थी। इसका जो मुख्यालय है बेंगलुरु कर्नाटक में स्थित है। एस सोमनाथ दोस्तों इसरो के नए अध्यक्ष हैं, ये याद, याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। संघ लोक सेवा आयोग जो यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं दोस्तों? संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं दोस्तों डॉक्टर मनोज सोनी। डॉक्टर मनोज सोनी दोस्तों संघ लोक सेवा यानी union public service commission UPSC के नए अध्यक्ष बने हैं। इसे 1 अक्टूबर 1926 को स्थापित किया गया था और नई दिल्ली में दोस्तों यूपीएससी का मुख्यालय है। और भारतीय संविधान अनुच्छेद 315 में संघ और राज्य लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है। ये फैक्ट है इंपॉर्टेंट दोस्तों, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी एनसीएससी के नए अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो दोस्तों जो राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के नए अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है दोस्तों विजय सांपला को। विजय सांपला को दोस्तों राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी national commission for schedule caste NCSC के नए अध्यक्ष बने हैं। दोस्तों इसे 19 फरवरी 2004 को स्थापित किया गया था और इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में स्थित है। यह दोस्तों एक संवैधानिक निकाय है। इसका जो उल्लेख भारत के संविधान अनुच्छेद 338 में किया गया है। तो दोस्तों विजय सांपला राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के नए अध्यक्ष हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, हाल ही में भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस कौन बने हैं? तो ये दोस्तों लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान हाल ही में भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस बने हैं। ये दोस्तों उत्तराखंड के लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान भारत के दूसरे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बने हैं। भारत के जो पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे दोस्तों जनरल बिपिन रावत थे और सीडीएस जो फोर स्टार जनरल अधिकारी होते हैं, जो दोस्तों सभी तीनों सेनाओं यानी थल सेना, वायु सेना, नौसेना के मामलों में रक्षा मंत्री के प्रधान सैन्य सलाहकार के रूप में यहाँ पे कार्य करते हैं। तो दोस्तों आज के जो हमारा क्वेश्चन यहाँ पे फिनिश हो चुके हैं। अगर ऐसे ही क्वेश्चन आपको अच्छे लगते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों बेल आइकन को यहाँ पे प्रेस कर लीजिए कि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच सके। क्वेश्चन अच्छे लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए और दोस्तों यहाँ पे वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.